नमस्ते, मैं हूं आपकी pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे propranolol के बारे में। propranolol एक बहुत ही फेमस ड्रग है, शायद आप इसे inderal के नाम से भी जानते होंगे। ये एक beta-blocker दवा है जो मुख्य रूप से हाई बीपी को कम करने का काम करती है। propranolol के बहुत सारे ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं। inderal तो आप जानते ही होंगे। इसके अलावा माइग्रा बीटा, ciplar, beta cap, प्रोप्लेस इत्यादि काफ़ी सारे ब्रांड्स आपको मिल जाएंगे। अब जानते हैं इसके उपयोग के बारे में। ये एक beta-blocker दवा है। इसका इस्तेमाल high blood pressure, अनियमित दिल की धड़कन, कंपकपी लगने और अन्य स्थितियों के उपचार के लिए किया जाता है। इसका उपयोग दिल के दौरे के बाद जीवित रहने की संभावना बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। साथ ही यह migraine, सिर दर्द और सीने में दर्द यानी कि एंजाइना से राहत दिलाने में भी उपयोगी है। High blood pressure को कम करने से स्ट्रोक, दिल के दौरे और किडनी की समस्याओं को रोकने में भी मदद मिलती है। साथ ही इस दवा का इस्तेमाल एंग्जाइटी या फिर थायराइड के लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए भी किया जाता है। इस दवा के ऐसे उपयोग भी हैं जो दवा के पैक पर लिखे नहीं गए हैं, लेकिन आपकी हेल्थ कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर आपको इसके इस्तेमाल की सलाह दे सकते हैं। अब हम जानते हैं कि propranolol काम कैसे करता है। ये दवा शरीर में कुछ नेचुरल केमिकल जैसे कि एपिनेफ्रिन की एक्शन को रोकने का काम करती है, जो दिल की और खून की नसों को प्रभावित करती है, जिसकी मदद से हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर और दिल पर पड़ने वाले तनाव को कम किया जा सकता है। propranolol की ओरल tablet हार्ट के वर्कलोड को कम करती है और दिल को रेगुलरली धड़कने में मदद करती है। propranolol चार फॉर्म्स में अवेलेबल है: oral tablet, extended release oral capsules, oral liquid solution और इंजेक्टेबल। दिन में दो से चार बार या अपने डॉक्टर के द्वारा तय किए गए मात्रा में दवा की खुराक लेनी चाहिए। अगर दवा के लिक्विड रूप का इस्तेमाल कर रहे हो तो इसकी मात्रा नापने वाली विशेष चम्मच का ही इस्तेमाल करें। घरेलू चम्मच का इस्तेमाल न करें क्योंकि इससे दवा की खुराक कम या ज़्यादा हो सकती है। दवा की खुराक स्वास्थ्य स्थिति और उपचार की प्रक्रिया पर तय की जाती है। इसका मैक्सिमम डेली डोज है 320 मिलीग्राम पर डे। याद रखें कि हर रोज़ दवा का डोज एक तय समय पर ही लें। साथ ही यह भी ज़रूरी है कि स्वास्थ्य ठीक होने के बाद भी दवा की खुराक जारी रखें। अगर आप propranolol high blood pressure के लिए ले रहे हैं तो इसके इफ़ेक्ट्स एक से बारह हफ्तों में देखे जा सकते हैं। अगर आपको इस दवा के इस्तेमाल से किसी भी तरह की कोई एलर्जी होती है तो इसके बारे में अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को लेना बंद ना करें। propranolol को अचानक बंद करने से दिल की धड़कन में बदलाव, सीने में दर्द या दिल का दौरा पड़ सकता है।
डॉक्टर इन प्रभावों को रोकने के लिए कई हफ्तों तक धीरे धीरे आपकी खुराक कम करेंगे। इस दवा से आपको नींद आ सकती है। इसको खाने के बाद ड्राइव ना करें, मशीनरी का उपयोग ना करें, साथ ही ऐसा कोई भी एक्टिविटी ना करें जिसमें सतर्कता की आवश्यकता हो। propranolol लो ब्लड शुगर का कारण बन सकती है। इस दवा का उपयोग सावधानी के साथ किया जाना चाहिए यदि आपको मधुमेह है, खासकर यदि आप इंसुलिन या कोई और डायबिटीज़ की दवा लेते हैं जो लो ब्लड शुगर का कारण बन सकती है। अगर आपको एस्थमा यानी दमा या उस जैसी ब्रीदिंग प्रॉब्लम है तो propranolol ना लें, इससे आपका अस्थमा बढ़ सकता है। शराब से आपके शरीर में propranolol का स्तर बढ़ता है, इससे आपको साइड इफ़ेक्ट्स का अनुभव ज़्यादा होगा, इसलिए propranolol के साथ शराब का सेवन ना करें। अब हम जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स। अगर आपको पित्त, सांस लेने में कठिनाई, चेहरे, होठ, जीभ या गले में सूजन दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर की मदद लें। अगर आपको बेहोशी हो या बेहोशी महसूस करे या फिर सांस की तकलीफ़ महसूस करे, टखनों में और पैरों में सूजन हो, मतली, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द, खुजली, भूख भूख में कमी, गहरे रंग का मूत्र, मिट्टी के रंग का मल, पीलिया, हाथों और पैरों में पैरों में ठंड का एहसास हो, डिप्रेशन या भ्रम हो, गंभीर त्वचा की प्रतिक्रिया जैसे बुखार, गले में खराश, आंखों में जलन, त्वचा में दर्द, लाल या बैंगनी रंग के चकत्ते विशेषकर चेहरे या ऊपरी शरीर में जो फैल जाते हैं और छाले हो तो आपके डॉक्टर को तुरंत कॉल करें। हर कोई इन दुष्प्रभावों का अनुभव नहीं करता। इन साइड इफ़ेक्ट्स के अलावा भी अगर किसी तरह के लक्षण दिखाई दे तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। थायोरिडाजीन्स के साथ propranolol का उपयोग करने की सिफारिश नहीं की जाती है। आपके डॉक्टर इस दवा के साथ इलाज नहीं करने या आपके द्वारा ली जाने वाली कुछ अन्य दवाओं को बदल सकते हैं। propranolol का सेवन आपके स्वास्थ्य स्थिति पर इफेक्ट करता है। बाकी कुछ ड्रग्स से इंटरेक्शन आपकी स्वास्थ्य स्थिति को खराब कर सकती है, इसलिए आप अपने डॉक्टर को अपनी वर्तमान स्वास्थ्य संबंधित सभी स्थितियों के बारे में ज़रूर बताएं, जैसे एंजाइना यानी कि सीने में तेज़ दर्द, अगर आपको कार्डियोजेनिक शॉक या फिर हार्ट फेलियर हो, asthma, bradycardia, heart block, diabetes, hyperthyroidism, hypoglycaemia यानी कि लो ब्लड शुगर, गुर्दे की बीमारी, लीवर की बीमारी, फेफड़ों की बीमारी जैसे bronchitis, Wolff Parkinson's White syndrome हो जो आपको या फिर आप कोई मेजर सर्जरी प्लान कर रहे हो, या जिन लोगों को ग्लोकोमा, एलर्जी हो या फिर अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग या शॉक हो तो propranolol के इस्तेमाल के बारे में डॉक्टर से बात करें। अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप उपयोग करते हैं और जिन्हें आप propranolol के साथ अपने उपचार के दौरान शुरू या बंद करने वाले हैं, विशेष रूप से कोई विटामिन्स या कोई हर्ब्स, अरिदमिक ड्रग्स जैसे कि एमियोडेरोन, bretylium, quinidine, disopyramide, blood pressure की दवाई जैसे कि acebutolol, atenolol, bisoprolol, carteolol, ACE inhibitors दवाइयाँ जैसे कि lisinopril, enalapril, calcium channel blockers, diltiazem या फिर अल्फ़ा ब्लॉकर जैसे कि प्रेजोसिन, टेराजोसिन, डोक्साजोसिन, कोई एनेस्थेटिक्स जो कि आपकी सेंसेशन को ब्लॉक करते हैं जैसे कि लिडोकेन, ब्यूपिवैकेन, मेपिवैकेन, ड्रग्स जिससे कि आपका हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर बढ़ता है जैसे कि एपिनेफ्रिन, डोब्यूटामिन, आइसोप्रोटेरेनॉल, अस्थमा के ड्रग्स जैसे कि थियोफाइलिन, एन एस ए जैसे कि डाइक्लोफिनैक, इटोडोलैक, फिनोप्रोफेन, आइबुप्रोफेन, खून पतली खून पतली करने वाली दवाइयाँ जैसे कि वॉरफेरिन, पेट के छालों के लिए जो दवाइयाँ इस्तेमाल होती है जैसे कि सिमेटिडीन और एंटासिड जिसमें कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है वो। तो ये हो गई जानकारी propranolol के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो आप इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। ऐसे ही यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए फार्मासिस्ट Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी उसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.